नमस्कार साथियों, आज के एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग semester5 history dse1 का जो है कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं जो एग्जाम में पूछे जाने का बहुत अधिक चांस है। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या थर्ड है कि हैदर अली के जीवन चरित्र एवं उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। इससे पहले हमने जो है दो प्रश्न को बता दिया था बहुत पहले। पहला प्रश्न था प्लासी के युद्ध के कारणों एवं परिणामों का वर्णन करें, और दूसरा प्रश्न है बक्सर के युद्ध के कारणों एवं परिणामों का वर्णन करें। तो आपने अगर अभी तक इस वीडियो को मेरा नहीं देखा है तो आप डायरेक्ट यूट्यूब में सर्च करके भी देख सकते हो, या तो प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हो। आज हम लोग देखने वाले हैं कि हैदर अली के जीवन चरित्र और इनकी क्या उपलब्धियां रही थी। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इसके आंसर को बिल्कुल आसान से आसान शब्दों में जानते हैं। सबसे पहले आपको हेडिंग बनाना है हैदर अली के जीवन परिचय। हैदर अली का जन्म 1721 में मैसूर के बूढ़ी कोटा नामक स्थान में हुआ था। इनके पिता का नाम फतेह मोहम्मद था, जो मैसूर राज्य के सेना में फौजदार थे, यानी कि एक सिपाही थे। अगर हम हैदर अली की बात करें तो इनका जन्म जो है 1721 ईस्वी में मैसूर के एक क्षेत्र है बूढ़ी कोटा, वहाँ पर हुआ था। इनके पिता जो है मैसूर के सेना में एक सिपाही थे। यह माना जाता है कि जब हैदर अली मात्र 6 वर्ष का था उसी समय इनका पिता का देहांत हो जाता है। इसके बाद हैदर अली के बड़े भाई शहबाज को मैसूर सेना में नौकरी मिल जाती है। यह माना जाता है कि जब हैदर अली मात्र 6 वर्ष का था उसी दौरान इनके पिताजी का देहांत हो जाता है, जिसके बाद घर को चलाने के लिए किसी न किसी को नौकरी तो करनी पड़ती। इसी दौरान जो है इनके बड़े भाई जिनका नाम शहबाज था उनको मैसूर के सेना में नौकरी मिल गया। शहबाज अपने विधवा माँ और छोटे भाई हैदर का पालन पोषण करता है, परंतु हैदर के सामने जो परिस्थिति थी उसने इन्हें मात्र 16 वर्ष की आयु में मैसूर के सेना में भर्ती होना पड़ा। यानी कि जब इनके पिताजी का देहांत हो गया था तो इनके बड़े भाई शहबाज ने जो है मैसूर में सेना के नौकरी का कार्य करने लगा, लेकिन हैदर अली के सामने जो परिस्थिति था उनको देखते हुए यह मात्र 16 वर्ष की आयु में मैसूर के सेना में भर्ती हो गया और वहां पर जो है एक सिपाही के रूप में कार्य करने लगा। हैदर अली के बारे में यह कहा जाता है कि यह एक अशिक्षित था, फिर भी योग्य, साहसी एवं उदार व्यक्ति था। हैदर अली के बारे में कहा जाता है साथियों कि हैदर अली जो है अशिक्षित थे, फिर भी जो है यह एक योग्य थे, यह साहसी व्यक्ति थे एवं उदार व्यक्ति थे। उदार व्यक्ति का मतलब होता है किसी के साथ भेदभाव ना करना, सभी को जो है एक सम्मान मानना।
और कूटनीति को भी बहुत ही बेहतर ढंग से समझता था। इनके पिता की मृत्यु होने के बाद ही इन्हें शिक्षा प्राप्त करने का अवसर नहीं मिला, फिर भी अपनी वीरता और कुशलता से अंग्रेजों के विरुद्ध डट कर सामना किया। जैसे कि हमने आपको बताया है कि हैदर अली के सामने जो परिस्थिति था, उनके पिताजी का देहांत तब हुआ जब हैदर अली मात्र छः वर्ष का था। यही कारण है कि इनको पढ़ने का अवसर नहीं मिला। फिर भी हैदर अली के बारे में कहा जाता है कि यह जो है एक योग्य व्यक्ति था, एक साहसी एवं उदार व्यक्ति था और कूटनीतिज्ञ को भी बहुत ही बेहतर ढंग से समझता था। एक शासक की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें होती है वह होती है कूटनीतिज्ञ का जानना। अगर आप कूटनीतिज्ञ का ज्ञाता नहीं हैं तो ऐसे में आप पर कोई भी छल करके आपके साम्राज्य पर शासन व्यवस्था स्थापित कर लेगा। हैदर अली के बारे में कहा जाता है कि यह भले ही पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन अपने वीरता और कुशलता के कारण जो है हमेशा अंग्रेजों के सामना किया, उनके सामने डटकर खड़ा रहा और हमेशा अपने मातृभूमि का सेवा किया, जिसके कारण ही हैदर अली को आधुनिक भारत के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। हैदर अली ने अपनी वीरतापूर्वक, अपनी कुशलतापूर्वक अंग्रेजों का हमेशा डटकर सामना किया। यही कारण है कि हैदर अली को मातृभूमि के सच्चे प्रेमी कहा जाता है। यही कारण है कि हैदर अली को आधुनिक भारत के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। उसके बाद साथियों आपको प्रश्न में पूछा गया है कि हैदर अली के जीवन चरित्र के बारे में बताएं, इसीलिए हमने हेडिंग डाला है हैदर अली के जीवन चरित्र। अठारहवीं शताब्दी के भारतीय इतिहास में हैदर अली का अत्यधिक महत्व है, क्योंकि हैदर अली एक अशिक्षित व्यक्ति थे, फिर भी वह एक कुशल राजनीतिक, उच्च कोटि का सेना नायक तथा बेहतर प्रशासक था। अठारहवीं सदी के भारतीय इतिहास की बात करें तो भारतीय इतिहास में हैदर अली का अत्यधिक महत्व है, क्योंकि हैदर अली एक अशिक्षित व्यक्ति थे, फिर भी वह एक कुशल राजनीतिक, उच्च कोटि का सेनापति था। इनकी चरित्र की बात करें तो यह एक उदार व्यक्ति था, जिन्होंने सभी धर्म को बराबर महत्व दिया, किसी भी धर्म के साथ भेदभाव नहीं करते थे। हैदर अली मातृभूमि के सच्चे सेवक के रूप में भारतीय इतिहास में हमेशा अमर रहेंगे। हैदर अली के चरित्र की बात करें तो हैदर अली के चरित्र के बारे में कहा जाता है कि यह एक उदार एवं सहिष्णु व्यक्ति था, जो सभी धर्मों को सम्मान महत्व देता था, किसी भी धर्मों के प्रति भेदभाव नहीं करता था। उसके बाद आपको नेक्स्ट हेडिंग बनाना है हैदर अली की उपलब्धियां। आपको प्रश्न में पूछा गया है हैदर अली की उपलब्धियों के बारे में बताएं। जब मैसूर का राजा ओडियार वंश के अंतिम शासक चिक्का कृष्णराज था, मैसूर की जो वास्तविक शक्तियां थी इनके दो मंत्रियों के हाथों में था। 1732 ईस्वी में मैसूर पर दो भाइयों, एक था देवराज और दूसरा भाई था नंदराज, इन्होंने धोखे से उनके सत्ता पर अधिकार प्राप्त कर लिया। यानी कि मैसूर में जब ओडियार वंश का शासन व्यवस्था चल रहा था तो उस समय जो है राजा कौन था? तो चिक्का कृष्ण राज था। लेकिन यह जो है नाम मात्र का शासक था। इनकी सारी शक्तियां जो है इनके दो मंत्रियों के हाथों में था। किसके किसके? एक देवराज था और दूसरा था नंदराज। हैदर अली जो है इन्हीं के सेना में एक सैनिक था। किसके सेना में? तो नंदराज और देवराज जो था उनके जो है साम्राज्य में एक सेना था। हैदर अली के पिता की मृत्यु के कारण इन्हें काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। यही कारण था कि हैदर अली शिक्षा पर ध्यान नहीं दे पाया और वह जीवन भर अशिक्षित रह गया, परंतु इनके कठिनाइयों ने हैदर अली को एक योग्य एवं वीर योद्धा बनाया। हैदर अली के बारे में कहा जाता है कि हैदर अली की जब पिता की देहांत हो गई थी तो ऐसे स्थिति में इन्होंने बहुत कठिनाइयों का सामना किया। जब किसी के पिता का तब मृत्यु हो जाती है जब वह मात्र छः वर्ष का था। ऐसे स्थिति में इन्होंने बहुत अधिक कठिनाइयों का सामना किया। और अभी के समय में जिन लोगों ने कठिनाइयों का सामना किया है वही एक महान व्यक्ति बना है, एक वही महान योद्धा बना है। जिनके समझ कभी कठिनाइयाँ नहीं आया है वह ना ही कभी महान योद्धा बन सकता है और ना ही महान व्यक्ति बन सकता है। इसीलिए आप सभी को कहना चाहेंगे कि आप कभी भी अपने कठिनाइयों से मत भागिए, आप बल्कि उस कठिनाइयों का सामना कीजिए, तभी जो है आप आगे चल के एक महान व्यक्ति बन सकते हो। इसी प्रकार से हैदर अली के जब पिता की मृत्यु हो गई तो इन परिस्थितियों ने, इन कठिनाइयों ने हैदर अली को जो है एक महान योद्धा बनाया। भले ही यह अशिक्षित व्यक्ति था, फिर भी इनके योग्यता और इनके कुशलता के कारण भारतीय इतिहास में इनका महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। हैदर अली की बहादुरी से खुश होकर नंदराज ने उसे 1755 ईस्वी में डिंडीगुल किला का मिलिट्री बना दिया। डिंडीगुल में हैदर अली को फ्रांसीसियों की सहायता मिली, जिसके कारण ही सैनिकों को फ्रांसीसी सेनापति से प्रशिक्षण दिलवाया और फ्रांसीसियों से काफ़ी मात्रा में आधुनिक हथियार को भी खरीदा। हैदर अली की बहादुरी से खुश होकर जो मैसूर के उस समय मंत्री या राजा थे नंदराज, उन्होंने 1755 ईस्वी में डिंडीगुल एक क्षेत्र है वहाँ का मिलिट्री कमांडर बना दिया हैदर अली को। वहाँ पर जो है हैदर अली को फ्रांसीसियों की सहायता मिली। फ्रांसीसियों के सेनापति से अपने सैनिकों को जो है प्रशिक्षण दिलवाया। किसने? हैदर अली ने। यही कारण है कि इनका जो सैन्य शक्ति था अत्यधिक बढ़ गया था। इसके अलावा फ्रांसीसियों से जो है हैदर अली ने काफ़ी मात्रा में हथियार को भी खरीदा था। जब सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में मराठों ने मैसूर पर आक्रमण कर दिया तब हैदर अली ने ही मैसूर को सुरक्षित बचाया। इस विजय से खुश होकर नंदराज ने हैदर अली को मुख्य सेनापति नियुक्त किया।
यहाँ आपको एक बात बहुत ही महत्वपूर्ण समझनी है कि भारत में अंग्रेजों की सत्ता इसलिए स्थापित हो पाया क्योंकि जो भारतीय शासक थे वो आपस में ही लड़ते थे। अगर ये लोग वापस में नहीं लड़ते, सभी लोग मिलकर शासन व्यवस्था को चलाते, तो ऐसे स्थिति में जो है अंग्रेज यहाँ पर अपनी सत्ता स्थापित नहीं कर पाता। लेकिन इनकी जो सबसे बड़ी भूल या सबसे बड़ी गलती मानी जाती है वो यह मानी जाती है कि भारतीय राजाओं ने अंग्रेजों का समर्थन किया। सभी राजाओं ने मिलकर अगर अंग्रेजों का विरोध करता तो ऐसे स्थिति में कभी भी भारत पर जो है उनकी सत्ता स्थापित नहीं हो पाती। और यहाँ पर यही हुआ कि सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में जो है मराठों ने मैसूर पर आक्रमण कर दिया। तब हैदर अली ने जो है मैसूर को सुरक्षित बचाया, जिसके कारण उस समय वहाँ का जो राजा था नंदराज, उन्होंने हैदर अली को जो है मुख्य सेनापति नियुक्त किया। इस दौरान अंग्रेजों के एक छोटी सैन्य टुकड़ी से हैदर अली का मुठभेड़ हो जाता है, जिसमें इसका सारा हथियार छिन जाता है। इस घटना के बाद हैदर अली की सैन्य शक्ति पुनः सामान्य हो गया। इस समय जो है एक छोटा सा घटना यह हुआ था कि हैदर अली के सेनाओं और अंग्रेज के सैन्य टुकड़ी के बीच एक छोटी सी मुठभेड़ हो गया था। इसमें हैदर अली के जो सैन्य शक्ति थी, जो उनके पास हथियार था, सारा हथियार जो है छीन गया। जिसके बाद जो है हैदर अली जो इतने शक्तिशाली हो चुका था, पुनः से उनकी शक्ति जो है समान हो गई। क्योंकि जब तक आपके पास हथियार नहीं रहेगा, आप किसी पर जो है आक्रमण कैसे कर सकोगे, आप आसानी से पराजित हो जाओगे। उसी प्रकार से जब अंग्रेजों से इनका मुठभेड़ हो गया तो इनके सारे हथियार छीन गए। इसके बाद सेनापति हैदर अली ने मैसूर के शासक नंदराज की हत्या करके मैसूर के शासन को अपने हाथों में लिया। इस प्रकार से सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक बना। इसके बाद इन्होंने अपने साम्राज्य को फैलाना प्रारंभ किया। जब हैदर अली और अंग्रेजों के बीच छोटी सी मुठभेड़ हो गई तो ऐसे स्थिति में इनके सारे हथियार जो है अंग्रेजों ने छीन लिए। इसको देखते हुए हैदर अली ने जो है, यानी कि मैसूर के सेनापति हैदर अली ने मैसूर के शासक नंदराज की हत्या कर दी और वहां के शासन को अपने हाथों में ले लिया। इस प्रकार से सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक बना और इन्होंने अपने साम्राज्य को फैलाना प्रारंभ कर दिया। इन्होंने मैसूर के शासन को अपने अधिकार में इसलिए लिया क्योंकि यह जानता था कि अगर हम किसी के अधीन कार्य करेंगे तो हम कभी भी अंग्रेजों के विरुद्ध जो है संघर्ष नहीं कर पाएंगे, हम अंग्रेजों का सामना नहीं कर पाएंगे। यही कारण है कि इन्होंने यहाँ के शासन व्यवस्था को अपने हाथों में लिया और अपने साम्राज्य को फैलाना प्रारंभ कर दिया। हैदर अली ने अपनी योग्यता और कुशलता के कारण मैसूर के आसपास के कई राज्यों पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया, जबकि कुछ राज्यों ने स्वयं उनके अधीनता को स्वीकार कर लिया। हैदर अली ने अपने साम्राज्य को विस्तार करने के बाद श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया। हैदर अली के राज्य के सीमा विस्तार को देखकर ब्रिटिश मराठा तथा निजाम काफी भयभीत हो गया कि उनके राज्यों पर हैदर अली का नियंत्रण स्थापित न हो जाए। हैदर अली ने जब अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया तो इन्होंने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया। जब हैदर अली के राज्य के सीमा विस्तार को देखा ब्रिटिश ने, निजाम ने और मराठा ने, तो काफी भयभीत हो गया। उनको यह लगने लगा था कि हैदर अली जो है इनके राज्यों पर नियंत्रण स्थापित ना कर ले। इस प्रकार से हैदर अली के शक्तियों को कम करने या राज्य सीमा क्षेत्र के विस्तार को रोकने के लिए मराठा, निजाम और अंग्रेजों ने उनके विरुद्ध युद्ध करने का निश्चय किया। जब यहाँ पर जो है हैदर अली के शक्तियों को देखा अंग्रेजों ने, मराठों ने, निजाम ने, तो ऐसे स्थिति में सभी को यह डर लगने लगा था, सभी काफी भयभीत हो गए थे उनके राज्यों पर जो है हैदर अली नियंत्रण स्थापित ना कर ले। यही कारण है कि अंग्रेज, मराठा और निजाम ने मिलकर एक संगठन बनाया ताकि जो है हैदर अली के विरुद्ध युद्ध कर सके और उनको जो है पराजित कर सके और उनके शक्तियों को पूरी तरह से कुचल दिया जाए। यही कारण है कि हैदर अली के विरुद्ध मराठा, निजाम और अंग्रेजों ने युद्ध करने का निश्चय किया। उसके बाद जो है जो पहला युद्ध होता है वो होता है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी के बीच हैदर अली और अंग्रेज के बीच लड़ा गया था। दक्षिण में हैदर अली की बढ़ती शक्ति के कारण अंग्रेज काफी चिंतित, जिसके कारण जो है अंग्रेजों द्वारा हैदर अली के शक्ति को दमन करना चाहता था। आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है कि आंग्ल मैसूर युद्ध क्या है। आंग्ल इसलिए कहा गया है क्योंकि जब कोई भी युद्ध अंग्रेजों और भारतीय शासकों के बीच लड़ा जाएगा या अंग्रेजों और किसी भी राष्ट्र के बीच लड़ा जाएगा तो उसे आंग्ल ही कहा जाएगा। अंग्रेजों को जो है आंग्ल कहा गया है। अगर हम बात करें कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था तो सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी के बीच हुआ था। किनके किनके बीच हुआ था? तो अंग्रेजों और हैदर अली के बीच हुआ था। इसलिए हुआ था क्योंकि हैदर अली की शक्तियां दिन प्रतिदिन बहुत ही तेजी से बढ़ती जा रही थी। यही कारण है कि यहाँ पर जो है अंग्रेज काफी चिंतित था कि अंग्रेज ने जिन क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया है उन क्षेत्रों पर जो है इनका अधिकार समाप्त ना हो जाए, उन क्षेत्रों पर हैदर अली अपना नियंत्रण स्थापित ना कर ले, जिसके कारण जो है अंग्रेजों ने हैदर अली के शक्तियों को कुचलना चाहता था। यही कारण है कि हैदर अली अंग्रेजों के बीच प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ। अंग्रेज जो है हैदर अली के शक्ति को जानता था कि इन्हें अकेले में सामना नहीं किया जा सकता। यही कारण है कि इन्होंने हैदराबाद के जो निजाम थे और मराठा थे उनको अपने पक्ष में मिला लिया एक संधि करके, ताकि हैदर अली की बढ़ती शक्ति को जो है आसानी से कुचला जा सके। यानी कि जब हैदर अली के शक्ति को अंग्रेज बेहतर ढंग से समझ गया था कि इनको अकेले में सामना नहीं किया जा सकता है, तो ऐसे स्थिति में अंग्रेजों ने कूटनीति का सहारा लिया और इन्होंने हैदराबाद के निजाम और मराठों को जो है अपने पक्ष में मिला लिया, ताकि हैदर अली का जो है मुकाबला किया जा सके, हैदर अली के शक्तियों को कुचला जा सके। लेकिन यहाँ जो है अंग्रेजों ने जो सोचा था उसका विपरीत हो गया। इस तरह से अंग्रेज हैदराबाद के निजाम और मराठा ने मिलकर हैदर अली के विरुद्ध त्रिगुट का निर्माण किया। हैदर अली को इन तीनों से मुकाबला करना मुश्किल हो सकता। यही कारण है कि हैदर अली ने इस दौरान कूटनीति का सहारा लिया। अंग्रेजों ने सोचा था कि अगर हम लोग तीन लोग मिलकर हैदर अली का सामना करेंगे तो ऐसी स्थिति में उनका आसानी से मुकाबला किया जा सकता है। लेकिन हैदर अली चूंकि भले ही अशिक्षित व्यक्ति थे, लेकिन कूटनीति को बहुत ही बेहतर ढंग से समझते थे। यही कारण है कि इन्होंने अंग्रेजों को पराजित करने के लिए जो मराठा था और निजाम था उनको दोबारा से अपने पक्ष में ले आया। पहले जो है मराठा और निजाम अंग्रेजों के पक्ष में था, लेकिन हैदर अली ने कूटनीति का सहारा लेते हुए निजाम और मराठा को जो है अपने पक्ष में कर लिया। कैसे अपने पक्ष में किया? तो हैदर अली ने सबसे पहले मराठों को जो है 35 लाख रुपए देकर त्रिगुट से अलग कर दिया और उन्हें जो है तटस्थ रहने के लिए कहा। हैदर अली ने कहा कि आप 35 लाख रुपया लीजिए, आप जो है युद्ध में अंग्रेजों का साथ नहीं दीजिएगा। इसी प्रकार से जो है हैदराबाद के निजाम को परदेशी लोभ देकर अपने पक्ष में कर लिया। अब अंग्रेज अकेला पड़ गया, जिसके कारण 1767 में हैदर अली व निजाम की सेनाओं ने अंग्रेजों के विरुद्ध जो है युद्ध कर देता है। संयुक्त सेना ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया, लेकिन निजाम ने अंग्रेजों के साथ संधि कर ली। भले कुछ पल के लिए निजाम जो है हैदर अली के पक्ष में आया, लेकिन जब अंग्रेजों ने निजाम के विरुद्ध आक्रमण कर दिया तो ऐसे स्थिति में निजाम ने अंग्रेजों से संधि कर लिया। फिर भी हैदर अली ने जो है कभी भी हार नहीं माना और अंग्रेजों को पराजित करके जो है मैंगलोर को अपने अधिकार में ले लिया। इस प्रकार से 1769 ईस्वी में हैदर अली ने मद्रास पर आक्रमण कर उसे घेर लिया। जब निजाम के सेना हार गया, उसके बाद निजाम जो है अंग्रेजों के साथ संधि कर लेता है। फिर भी हैदर अली ने हार नहीं माना और अंग्रेजों का सामना किया। यही कारण है कि हैदर अली ने मंगलोर पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया। और इसी प्रकार से जो है 1769 ईस्वी में हैदर अली ने मद्रास पर भी आक्रमण कर दिया, जहां पर अंग्रेजों का नियंत्रण स्थापित था। हैदर अली के सफलता से अंग्रेज अत्यधिक भयभीत हो गया था और अंग्रेजों ने घबराकर हैदर अली से 4 अप्रैल 1769 ईस्वी में एक संधि कर लिया, जिसे मद्रास की संधि के नाम से जाना जाता है। हैदर अली की सफलता को देखकर जो है अंग्रेज काफी भयभीत हो गया। भयभीत क्यों नहीं होगा? क्योंकि अंग्रेज का यहाँ पर पूरी तरह से सत्ता स्थापित हुआ ही नहीं था। ऐसे स्थिति में जब उनका जो है टक्कर हैदर अली ने दिया तो ऐसे स्थिति में जो है अंग्रेज काफ़ी घबरा गया और उन्होंने जो है हैदर अली से डर कर घबरा कर 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में एक संधि कर लिया और इस संधि को जो है मद्रास की संधि के नाम से जाना गया। तो आपको ध्यान रखना है कि मद्रास की संधि कब हुई थी, तो 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी। आपको जो है एमसीक्यू प्रश्न में पूछा जा सकता है। इस प्रकार से मद्रास की संधि के साथ जो है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो जाता है। लेकिन इस संधि के अनुसार दोनों ने एक दूसरे से जीते प्रदेश को लौटा दिए तथा बाहरी आक्रमण के समय एक दूसरे का सहयोग देने का वचन दिया। जब मद्रास की संधि अंग्रेजों और हैदर अली के बीच होता है तो ऐसे में जो है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो जाता है। और इस संधि के अनुसार दोनों ने यह तय किया कि हम लोगों ने जो एक दूसरे का क्षेत्र को जीता है वह वापस में लौटा देते हैं एक दूसरे को। इसके अलावा अंग्रेजों ने जो है हैदर अली को यह आश्वासन दिया था कि जब बाहरी राज्यों से आक्रमण आप पर होगा तो हम आपको जो है सैन्य सहायता देंगे। तो इस प्रकार से प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो जाता है। आपको जो है ध्यान रखना है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था, तो सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर में हुआ था। आपको एमसीक्यू में पूछा जा सकता है। अब हम लोग देखते हैं कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस प्रकार से हुआ था। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है सत्रह सौ अस्सी से चौरासी में हुआ था। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजों की हार हुई थी, जिसके कारण अंग्रेज प्रथम युद्ध की हार और अपमान का बदला हैदर अली से लेना चाहता था। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जब हुआ था उस समय जो है अंग्रेजों की बहुत बड़ी हार हुई थी, जिसके कारण अंग्रेज जो है हैदर अली से युद्ध का हार का बदला लेना चाहता था। जो अपमानित हुआ था उस अपमान का बदला हैदर अली से लेना चाहता था। कौन? अंग्रेज। यही कारण था कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध अंग्रेजों और हैदर अली के बीच हुआ। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का दूसरा कारण था कि मद्रास की संधि के अनुसार अंग्रेजों और हैदर अली के बीच यह तय हुआ था कि बाहरी आक्रमण होने पर एक दूसरे को सैन्य सहायता करेंगे, लेकिन जब मराठों ने मैसूर पर आक्रमण किया तो अंग्रेजों ने हैदर अली को सैनिक सहयोग नहीं किया। इससे हैदर अली नाराज था। जैसे कि साथियों हमने आपको बताया था कि जब प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के लिए जो संधि हुआ, मद्रास की संधि, उसमें यह तय किया गया था कि जब बाहरी आक्रमण होगा तो एक दूसरे का हम लोग सहयोग करेंगे। इस समय यह हुआ कि मैसूर पर जो है मराठा ने आक्रमण कर दिया, लेकिन इस दौरान अंग्रेजों ने हैदर अली का कोई भी सैन्य सहायता नहीं किया, सहयोग नहीं किया, जिसके कारण जो है हैदर अली अंग्रेजों से नाराज था। अंग्रेजों ने हैदर अली का सैन्य सहयोग इसलिए नहीं किया क्योंकि अंग्रेज चाहता था कि हैदर अली की जो शक्ति है उस शक्ति को कोई ना कोई कुचल दे। यही कारण है कि अंग्रेजों ने हैदर अली का कोई भी सैन्य सहयोग नहीं किया, जिसके कारण हैदर अली नाराज थे। यही यहाँ पर कहा गया है कि अंग्रेजों ने हैदर अली का सहयोग इसलिए नहीं किया क्योंकि हैदर अली के बढ़ते शक्ति को अंग्रेज कुचलना चाहता था ताकि दक्षिण भारत में अपनी सत्ता को स्थापित कर सके। जैसे कि हमने आपको बताया है कि अंग्रेजों ने हैदर अली का सहयोग इसलिए नहीं किया क्योंकि हैदर अली से जो है अंग्रेज डरते थे, उनके शक्ति को कुचलना चाहते थे ताकि दक्षिण क्षेत्र में जो है अंग्रेज का जो है सत्ता स्थापित हो। अंग्रेजों ने मार्च 1779 में भारत में फ्रांसीसी बस्ती पर आक्रमण कर दिया और उसे अपने अधिकार में ले लिया, जो हैदर अली का नियंत्रण क्षेत्र था, जिसके कारण हैदर अली काफ़ी क्रोधित हुआ और इसका बदला अंग्रेजों से लेना चाहता था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का एक कारण जो माना जाता है वो यह है कि अंग्रेजों ने मार्च 1779 में जो है फ्रांसीसी बस्ती जो भारत में बसाया गया था उन पर अधिकार कर लेता है आक्रमण करके, और यह फ्रांसीसी बस्ती पर जो है हैदर अली का नियंत्रण था, हैदर अली का संरक्षण क्षेत्र था, है ना। ऐसे स्थिति में जब अंग्रेजों द्वारा हस्तक्षेप किया गया इस क्षेत्र पर तो हैदर अली काफ़ी क्रोधित हुए, काफ़ी नाराज हुआ और अंग्रेजों से जो है इसका बदला लेना चाहता था, जिसके कारण द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया। इस बार हैदर अली देर नहीं किया और अंग्रेजों के विरुद्ध त्रिगुट बना लिया, जिसमें निजाम और मराठा भी शामिल था। इस बार जो है हैदर अली ने देर नहीं किया और इन्होंने जो है निजाम और मराठा को जो है अपने पक्ष में कर लिया ताकि अंग्रेजों को आसानी से पराजित कर सके। जुलाई 1780 में कर्नाटक पर आक्रमण करके उन्हें घेर लिया। नवाब पराजित होकर अंग्रेजों की शरण में मद्रास चला गया। जुलाई 1780 में जो है कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया हैदर अली के सेनाओं ने और उनको जो है घेर लेता है। उसके बाद जो है वहाँ का जो नवाब होता है वह भागकर अंग्रेजों के शरण में चला जाता है। कर्नाटक जो क्षेत्र था वह क्षेत्र पर अंग्रेजों का नियंत्रण था। ऐसे स्थिति में जब वहाँ पर आक्रमण किया गया तो ऐसे में वहाँ का जो नवाब था वह भागकर मद्रास चला गया अंग्रेजों के साथ, अंग्रेजों के शरण में। हैदर अली को सफलता मिल रही थी, दुर्भाग्यवश से 1782 में उसकी मृत्यु हो गई। हैदर अली ने जो है हर स्थान पर अंग्रेजों को पराजित किया, अंग्रेजों के सेनाओं को मजा चखाया। यही कारण है कि अंग्रेज बहुत ज़्यादा डरते थे हैदर अली से, लेकिन सब कुछ सही चल रहा था। इसी दौरान 1782 ईस्वी में जो है हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। यह युद्ध में मारे नहीं जाते हैं, बल्कि आकस्मिक मृत्यु इनकी हो जाती है, जबकि मराठा युद्ध से अलग हो गया। यहाँ पर जो है मराठा जो था वह युद्ध से अलग हो जाता है। हैदर अली के पुत्र टीपू सुल्तान ने युद्ध जारी रखा, लेकिन युद्ध से परेशान होकर दोनों ने 11 मार्च सत्रह सौ चौरासी को मंगलोर की संधि कर ली। हैदर अली के जो पुत्र थे टीपू सुल्तान, वह भी एक योग्य शासक थे, एक कुशल शासक था, जो अपने पिता की तरह जो है आगे चलकर मैसूर पर शासन व्यवस्था को चलाएगा और अंग्रेजों को टक्कर देगा। जब इनके पिताजी का देहांत हो जाता है सत्रह सौ बिरासी में, उसके बाद युद्ध से परेशान होकर अंग्रेज और हैदर अली के पुत्र टीपू सुल्तान ने जो है एक संधि कर लेता है ग्यारह मार्च सत्रह सौ चौरासी में। उस संधि को जो है मंगलोर की संधि के नाम से जानी जाती है। तो आपको इसको भी ध्यान में रखना है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ, तो वो था मंगलोर की संधि द्वारा। मंगलोर की संधि कब हुई थी? तो ग्यारह मार्च सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। इस संधि के आधार पर जो है, जो हैदर अली ने अंग्रेजों के क्षेत्र को जीता था उसको वापस जो है टीपू सुल्तान ने लौटा दिया तथा एक दूसरे के द्वारा जो उनके सैनिकों को बंदी बना लिया गया था उनको भी रिहा कर दिया गया तथा अंग्रेजों ने मैसूर में हस्तक्षेप ना करने का वचन दिया। अंग्रेजों ने यह कहा कि हम कभी भी मैसूर में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, यहाँ पर नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास नहीं करेंगे। इस प्रकार से जो है मैसूर की संधि के द्वारा द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो गया। इस प्रकार से जो है मंगलोर की संधि के द्वारा द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हो जाता है। फिर आगे चलकर तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होगा, उस समय टीपू सुल्तान मैसूर का शासक रहेंगे। फिर आगे चलकर चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध होगा, वहां पर भी जो है टीपू सुल्तान अंग्रेजों का सामना करेंगे। हम लोगों का जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो टीपू सुल्तान से संबंधित होने वाला है और बिल्कुल इतना ही आसान से आसान शब्दों में आपको बताने वाला हूँ कि आप अगर एक बार ही उसको सुन लेते हो तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही साथियों, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।